नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Examination सत्ताईस में। आज की क्लास में हम पाइप और टंकी के पार्ट सेकंड को कवर करेंगे। पार्ट फर्स्ट पढ़ चुके हैं, अगर आपने नहीं पढ़ा तो पढ़ ले। इससे क्या होगा, आपका टॉपिक अच्छे से क्लियर होगा और क्वेश्चंस को हल करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए पहले और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इससे क्या होगा, आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो चलिए क्वेश्चन पर चलते हैं और डाउट्स को क्लियर करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन दोस्तों, दो नल P तथा Q किसी पानी की टंकी को क्रमशः बारह मिनट तथा पंद्रह मिनट में भर सकते हैं। दोनों को एक साथ खोला जाता है, किंतु तीन मिनट बाद P को बंद कर दिया जाता है। Q टंकी को भरने में कितना समय लेगा? P और Q P और Q क्रमशः P बारह मिनट में भरता है और Q जो है पंद्रह मिनट में भरता है। दोनों को एक साथ खोला जाता है, किंतु तीन मिनट बाद, यानी कि तीन मिनट के पहले तक तो दोनों मिलकर काम कर रहे थे, तीन मिनट बाद एक ही काम करेगा। तीन मिनट बाद P को बंद कर दिया जाता है और Q टंकी को भरने में कितना समय लेगा ये ज्ञात करना है। Q टंकी को भरने में कितना समय लेगा ये ज्ञात करना है। तो चलिए हल करते हैं। तो क्वेश्चन कह रहा है P और Q टंकी को बारह मिनट और पंद्रह मिनट में भरते हैं। तो P कितने में भर रहा है? बारह मिनट में भर रहा है और Q पंद्रह मिनट में भर रहा है टंकी को। बारह और पंद्रह का एल सी एम कितना आ गया? बारह और पंद्रह का एल सी एम साठ आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे P जो है साठ लीटर, यानी कि कुल कैपेसिटी आ गई ये टंकी की। साठ लीटर पानी बारह मिनट में भर रहा है तो एक लीटर कितने में भरेगा? साठ बटे बारह, तो बारह से, से साठ को काट काट दीजिए, कितने बार कटेगा? पाँच बार कट जाता है, बारह पंचे साठ। उसी प्रकार पंद्रह से साठ को काट दीजिए, कितने बार कट रहा है? ये चार बार कटेगा। ये क्या निकल गई? एक मिनट की कार्य क्षमता। एक मिनट में जो P है, एक मिनट में P पाँच लीटर पानी भर रहा है और Q चार लीटर पानी भर रहा है। तो देखिए पाँच और चार कितने हो गए? नौ हो गए। नौ गुणित तीन। अब आप बोलेंगे तीन से गुणा क्यों? तो देखिए तीन मिनट बाद बंद किया जा रहा है। तीन मिनट तक तो P और Q दोनों मिलकर कार्य कर रहे हैं। ती, तीन मिनट तक P और Q दोनों मिलकर कार्य कर रहे हैं। अब तीन मिनट के बाद बंद किया जाएगा, इसलिए तीन से गुणा कर दिया।
तो देखिए कितना आ जाएगा, ये ये सत्ताईस आ जाएगा, यानी कि सत्ताईस लीटर पानी भर दिया गया है टंकी में। सत्ताईस लीटर पानी टंकी में भर दिया। भरना कितना था? साठ लीटर। साठ में से सत्ताईस घटा दो तो कितना बच जाता है? देखिए सत्ताईस घटा देंगे तो कितना बच जाएगा? तैंतीस बच जाएगा। ये तैंतीस बच गया। तो देखिए सत्ताईस लीटर पानी भरने के बाद जो पी को बंद कर दिया जाता है, पी को बंद कर दिया, पी का काम खत्म हो जाता है। अब शेष कितना बचा है? तैंतीस लीटर पानी बचा है भरने का टंकी में। तो ये तैंतीस लीटर पानी कौन भरेगा? क्यों भरेगा? क्यों भरेगा तैंतीस लीटर पानी? तो देखिए यहाँ पे जो क्यों है, एक मिनट में चार लीटर पानी भरता है, तो तैंतीस लीटर पानी कितने देर में भरेगा? तैंतीस बटे चार। तो तैंतीस बटे चार को किस तरह लिख सकते हैं? हम लिख सकते हैं आठ सही एक बटे चार, आठ चौके बत्तीस और एक तैंतीस, तैंतीस बटे चार, आठ चौके बत्तीस और एक तैंतीस, तैंतीस बटे चार, इस तरह लिख सकते हैं। तो क्यों टंकी को भरने में आठ से एक बटे चार मिनट लेगा? Option number D. चलिए अगले क्वेश्चन पे। तीन नल ए बी और सी एक टंकी को छः घंटे में भर सकते हैं। इन्हें इकट्ठे खाली टंकी में खोल दिया गया। दो घंटे बाद सी को बंद कर दिया गया। ए और बी ने शेष भाग को सात घंटे में भर दिया। अकेले सी द्वारा खाली टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? ए बी सी तीनों मिलकर भैया छः घंटे में भरते हैं। इन्हें इकट्ठे खोल दिया गया खाली टंकी में। दो घंटे बाद जो है सी को बंद कर देते हैं। और क्वेश्चन में आगे बोल रहा है ए और बी शेष भाग को सात घंटे में भर देते हैं। तो अकेले अकेले सी द्वारा खाली टंकी को भरने में कितना समय लगेगा ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन बोल रहा है तीन तीन नल ए बी सी एक टंकी को छः घंटे में भरते हैं। ए धन बी धन सी कितने घंटे में भरते हैं? छः घंटे में भरते हैं। फिर आगे बोल रहा है दो घंटे बाद सी को बंद कर दिया जाता है और तथा शेष टंकी को ए और बी सात घंटे में भरते हैं। शेष टंकी को ए और बी सात घंटे में भरते हैं, ये लिख लीजिए। शेष टंकी को ए और बी सात घंटे में भरते हैं। तो इसका एल सी एम कितना आ गया?
छः और सात का एल सी एम कितना आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा। अब एक मिनट का कार्य, एक घंटे का कार्य ये छः घंटे में कर रहे हैं ए बी सी तीनों मिलकर छः घंटे में, ए बी शेष कार्य, शेष बची हुई टंकी को ए धन बी कितने घंटे में भर रहे हैं, सात घंटे में भर रहे हैं। तो एक घंटे में कितना काम करेंगे ये निकालेंगे अपन। तो छः से बयालीस को काट दीजिए, कितने बार कटेगा, सात बार कटेगा, सात छिंग बयालीस। देखिए ए धन बी शेष टंकी को भर रहे हैं, बची हुई टंकी को, इसलिए इसका एक मिनट का कार्य अभी नहीं निकाल सकते हम, अभी नहीं निकाल सकते, छोड़ दीजिए इसको अभी थोड़ी देर के लिए। तो ये देखिए आगे क्वेश्चन बोल रहा है दो घंटे बाद सी को बंद कर दिया जाता है। दो घंटे यानी कि दो घंटे तक तो दोनों मिलकर काम करते हैं, तीनों तीनों मिलकर कर, काम करते हैं दो घंटे तक। तो दो घंटे तक का काम कितना निकलेगा इनका, दो, दो से गुणा कर देंगे तो दो कितना आ जाएगा ये चौदह। देखिए चौदह लीटर पानी दो घंटे तक यानी कि तीनों मिलकर भर लेते हैं, और शेष भरना कितना था बयालीस लीटर, तो चौदह भर लिए, बयालीस में से चौदह भर लिए तो बचा कितना, बयालीस में से चौदह घटा दीजिए, कितना बच जाएगा, अट्ठाईस बच जाता है, अट्ठाईस बच जाता। अब अट्ठाईस लीटर पानी बच गया। देखिए अब अट्ठाईस लीटर पानी बच गया, सी तो बंद कर दिए दो मिनट बाद, सी को बंद कर दिए। अब ए और बी भरेंगे पानी को, ए और बी मिलकर भरेंगे अट्ठाईस लीटर पानी को, कितने देर में भरे, एक मिनट में कितने। तो देखिए हम बोल रहे हैं ए और बी मिलकर सात घंटे में टंकी भर देते हैं, तो अट्ठाईस लीटर कितने देर में भरेंगे, अट्ठाईस बटे साठ, यहाँ से एक मिनट का कार्य निकल जाएगा। इसलिए मैंने आपको बोला था कि इसका एक मिनट का एक घंटे का कार्य अभी नहीं निकाला जा सकता। सात छिंग बयालीस, एक घंटे का कार्य निकल रहा था तीनों का, और इसका हमने छोड़ दिया था। अब निकलेगा यहाँ से इसका एक घंटे का कार्य। तो चलिए निकाल लेते हैं, अट्ठाईस बटे सात कर दीजिए तो एक घंटे का कार्य निकल जाएगा। सात से चार बार कट गया, यानी कि एक घंटे में चार लीटर पानी भर रहे हैं दोनों मिलकर। तो देखिए ए और बी और ए बी सी तीनों मिलकर एक घंटे में सात लीटर पानी भर रहे हैं, ए और बी मिलकर एक घंटे में चार लीटर पानी भर रहे हैं, तो यहाँ से हमें सी की वैल्यू मिल जाएगी। तो देखिए बराबर सात। ए ए बी सी तीनों मिलकर ए, एक घंटे में सात लीटर पानी भर रहे हैं। और ए और बी की वैल्यू देखिए, ए और बी एक घंटे में चार लीटर पानी भर रहे हैं, एक घंटे में चार लीटर पानी भर रहे हैं। यहाँ तो ए और बी की वैल्यू रख दीजिए, चार धन सी बराबर सात, तो सी की सी का मान कितना आ जाएगा, सात में से चार घटा दीजिए तो ये आ जाएगा तीन। अब देखिए क्वेश्चन बोल रहा है सी द्वारा खाली टंकी को भरने में कितना समय लगेगा, खाली टंकी को भरने के लिए, और टंकी की क्षमता कितनी है बयालीस लीटर की, तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा, बयालीस बटे तीन, तीन, तो कितना आ गया ये चौदह आ गया, चौदह घंटे लगेंगे। ऑप्शन नंबर ए, सी को खाली टंकी भरने में चौदह घंटे लगेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे। एक होज में तीन पाइप हैं, पहले दो पाइप इसे क्रमशः तीन घंटे तथा तीन घंटे दूसरा पाइप जो है तीन घंटे पैंतालीस मिनट में भर सकते हैं, जबकि तीसरा पाइप इसे एक घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों को अपराह्न एक बजे, दो बजे तथा तीन बजे खोला गया हो तो होज कब खाली होगा। एक होज में तीन पाइप, देखिए तीन पाइप हैं, पहले दो पाइप इसे क्रमशः तीन घंटे में और दूसरा जो पाइप है तीन घंटे पैंतालीस मिनट में भरता है, और तीसरा पाइप इसे एक घंटे में खाली करता है। तीसरा पाइप जो है खाली करने का काम करता है, ध्यान रखिएगा, तीसरा पाइप खाली करने का काम करता है। यदि तीनों नल को पहले को एक बजे खोला जाता है, दूसरे को दो बजे और तीसरे को तीन बजे खोला गया, होज कब खाली हो जाएगा, होज कब खाली हो जाएगा ये ज्ञात करना है हमें। तो चलिए हल करते हैं, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए आप। तो देखिए क्वेश्चन बोल रहा है पाइप ए जो है, पहला पाइप जो है इसे ए मान लेते हैं, टंकी को तीन घंटे में भर लेता है, और बी जो है दूसरा पाइप ये भरता है तीन घंटे पैंतालीस मिनट, तीन घंटे पैंतालीस मिनट, पैंतालीस मिनट को घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे करेंगे, ये पैंतालीस मिनट साठ से भाग कर देंगे। तो देखिए पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, कितना आ गया तीन धन तीन बटे चार। यहाँ पे एल सी एम लेने के लिए एक मान लीजिए, तो एल सी एम कितना आ जाएगा नीचे वालों का, ये चार आ गया, एक का भाग चार में दीजिए, एक का भाग चार में दीजिए, कितने बार जा रहा है, चार बार जा रहा है, इस चार का गुणा तीन से कर दीजिए, कितना आ गया बारह आ गया, धन चार का भाग, चार का भाग चार में दीजिए, एक बार जा रहा है, एक का गुणा तीन से कर दीजिए, कितने बार जाएगा, तीन बार जाएगा, धन तीन, तो कितना होगा ये पंद्रह बटे चार, यानी कि बी जो है पंद्रह बटे चार घंटे में टंकी को भर देता है। बी की वैल्यू कितनी आ गई, पंद्रह बटे चार, ऐसी आई। तो यहाँ लिख देते हैं पंद्रह बटे चार। और तीसरा पाइप जो है सी टंकी को एक घंटे में खाली कर देता है। सी जो है टंकी को एक घंटे में खाली कर देता है। ए और बी तो भर रहे हैं, सी खाली करने का काम कर रहा है। तो अब देखिए इन तीनों का एल सी एम ले लेते हैं। एल सी एम कैसे निकालेंगे, यहाँ बटे में है तो ये देखिए तीन है बटे में एक मान लीजिए, फिर पंद्रह बटे चार है और फिर एक बटे एक समझ लीजिए। तो नीचे में क्या आ जाएगा, भिन्नों का एल सी एम निकालने के लिए भिन्नों का एल सी एम निकालने के लिए जो अंश होते हैं उनका लघुत्तम समापवर्तन निकालना पड़ता है और जो भिन्न हर होता है उनका महत्तम समापवर्तन निकालना पड़ता है। तो देखिए तो ऊपर वालों का लघुत्तम समापवर्तक कितना आ जाएगा, तीन पंद्रह और एक का पंद्रह आ जाएगा। तीन पंद्रह में तीन का भी भाग चल जाता है, एक का भी चल जाता है, इसलिए पंद्रह आ जाएगा। और वह छोटी से छोटी संख्या, अब महत्तम समापवर्तन हर का महत्तम समापवर्तन निकालना है तो वह छोटी से छोटी संख्या जो सभी से पूर्णतः विभाजित हो जाए, तो एक है, एक का भाग सभी में चल जाएगा। तो कितना आ गया एल सी एम, एल सी एम आ गया पंद्रह बटे एक। तो एक का एक की कोई वैल्यू नहीं है तो पंद्रह लिख दीजिए। इनका तीनों का एल सी एम कितना आ गया, इनका एल सी एम आ गया पंद्रह। तो देखिए इनकी एक घंटे की कार्य क्षमता निकालेंगे हम। तो एक घंटे की कार्य क्षमता निकालने के लिए देखिए तीन से पंद्रह को डिवाइड कर दीजिए, कितने बार जाएगा, पाँच बार जाएगा। पंद्रह बटे चार से पंद्रह कितने बार कटेगा, चार बार कटेगा। वो कैसे, देखिए पंद्रह सही पंद्रह में भाग दे रहे हैं पंद्रह बटे चार का, ये चार ऊपर चल जाएगा तो ये हो जाएगा पंद्रह गुणी चार बटे में आ जाएगा पंद्रह, ये पंद्रह से पंद्रह कैंसिल और ये बच गया चार। इस प्रकार चार आ गया। और सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक से पंद्रह को डिवाइड कर दीजिए, पंद्रह आ जाएगा। एक घंटे की कार्य क्षमता निकल गई। ए जो है एक घंटे <clears throat> एक घंटे में पाँच लीटर पानी भरता है, बी चार लीटर और सी पंद्रह लीटर पानी भरता है।
देखिए क्वेश्चन के अनुसार सी जो है खाली करने का काम कर रहा है, ए और बी भरने का काम करते हैं। ए और बी, ए जो है पाँच एक घंटे में पाँच लीटर भर रहा है, बी चार लीटर भर रहा है, यानी कि दोनों मिलकर नौ लीटर पानी भर रहे हैं एक घंटे में। और सी जो है एक घंटे में पंद्रह लीटर खाली कर दे रहा है, एक घंटे में पंद्रह लीटर खाली कर दे रहा है। तो देखिए क्वेश्चन आगे क्या कर रहा है, यदि तीनों नलों को एक बजे, दो बजे और तीन बजे खोला जाता है, पहला वाला नल है उसे एक बजे खोला जा रहा है, एक बजे खोला जा रहा है, दूसरे को दो बजे खोला जा रहा है और तीसरे को तीन बजे। तो देखिए ये जो कितने घंटे काम कर रहा है एक से तीन के बीच। क्वेश्चन के अनुसार पहले नल को एक बजे खोला जा रहा है, दूसरे को दो बजे और तीसरे को तीन बजे। तीसरा नल है जो खाली करने का काम कर रहा है, दोनों भरने का काम कर रहे हैं। तो देखिए एक से तीन के बीच में ये नल एक कितने देर कार्य कर रहा है, एक से दो, दो से तीन, यानी कि दो घंटे काम कर रहा है, दो घंटे काम कर रहा है। और जो नल भी है दो से तीन के बीच कितने काम कर रहा है, एक घंटे काम कर रहा है, एक घंटा काम कर रहा है। तो ये दो घंटे में कितने लीटर पानी भरेगा नल ये दो घंटे में कितने, गुणा दो से कर दें तो ये आ जाएगा दस लीटर पानी भरेगा दो घंटे में। और ये एक से गुणा कर दीजिए इसे, क्योंकि ये दो से तीन के बीच एक घंटा कार्य कर रहा है, तो ये चार लीटर पानी भरेगा। दोनों मिलकर कितना लीटर पानी भर रहे हैं, चौदह लीटर पानी भर रहे हैं। एक एग्जाम्पल समझिएगा, A B C, A B और सी तीन भाई हैं। ए और बी जो है कमाने का काम करते हैं, उन्होंने उनके पास अभी शेष बकाया राशि चौदह है, ये शेष चौदह रुपये कमाई रखी हुई है उनके पास। और सी जो है भैया घुमाने का काम करता है, यानी कि खर्च करने का काम करता है, वो ए, एक ही दिन में पंद्रह रुपये खर्च कर देता है। ये देखिए पंद्रह कमाते तो ये कमाते चौदह है और ये खर्च पंद्रह कर देता है। अगले दिन फिर वो कमाने जाते हैं, ए और बी, ए और बी अगले दिन फिर कमाने जाते हैं। ए चार रुपये कमाता है एक दिन में और बी ए एक दिन में पाँच रुपये कमाता है और बी चार रुपये कमाता है। कितने हो गए, दोनों मिलकर कितने कमाएंगे, नौ रुपये कमाएंगे। तो देखिए जो सी जो है पंद्रह रुपये खर्च कर देता है, ये कमाते कितने एक दिन में, नौ रुपये कमाते हैं। तो कितने अधिक खर्च कर रहा है वो, कितने अधिक खर्च कर रहा है, पंद्रह में से नौ को घटा दो छः अधिक खर्च कर रहा है। ये छः रुपये कहाँ से खर्च कर रहा है? वो छः रुपये कहाँ से खर्च कर रहा है? ये शेष बची हुई राशि, वो चौदह रुपये जो कमाई है उनकी बची हुई, पहले से कमा के रखें, उसमें से खर्च कर रहा है छः रुपये। जमा पूंजी, जमा पूंजी कितनी उनके पास पहले से जमा पूंजी चौदह रुपये है, उसमें से छः रुपये खर्च कर रहा है। रोज़ कमा रहे हैं वो तो खर्च कर ही रहा है, रोज़ कमा रहे हैं, जैसे पाँच ए पाँच कमा रहा है और बी चार कमा रहा है, दोनों मिलकर नौ कमा रहे हैं, ये नौ तो खर्च कर ही रहा है, फिर जमा पूंजी में से भी छः रुपये खर्च कर रहा है, यानी कि वो डेली छः रुपये खर्च करेगा। किस स्पीड से? छः की स्पीड से। तो कितने दिन में खर्च कर लेगा वो? चौदह बटे छः कर दीजिए। तो देखिए चौदह रुपये छः की स्पीड से खर्च कर रहा है, तो कितने घंटे में खर्च कर लेगा ये? छः कम छः, दो से काट लीजिए, दो सात है चौदह, दो तिया छः, ये देखिए फिर ये तीन से तीन दूनी छः और बच गया कितना, एक बटे तीन, ऊपर एक बच गया और बटे में तीन, तीन से डिवाइड करेंगे क्योंकि एक बटे तीन। ये देखिए दो तो घंटे में आ जाएगा और एक बटे तीन इसे मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मिनट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, साठ से गुणा करेंगे। मिनट में कन्वर्ट करने के लिए साठ से गुणा करेंगे। तो ये देखिए तीन से कितने बार कट जाएगा, बीस बार कट जाएगा। तो कितना आ गया, दो घंटे बीस मिनट, दो घंटे बीस मिनट। इसे याद रख लीजिए आप, दो घंटे बीस मिनट। अब सी जो है दो घंटे बीस मिनट में पूरी जमा पूंजी उड़ा देगा। सी दो घंटे बीस मिनट में पूरी जमा पूंजी ख़त्म कर देता है। ये आपको समझाने के लिए बताया था। चलिए अब क्वेश्चन पे आते हैं। ए और बी कितने कमा रहे हैं, एक घंटे में पाँच और चार नौ, और एक घंटे में पंद्रह खाली कर देता है। पंद्रह में से नौ घटा दीजिए, कितने बचे, छः बचे। छः कहाँ से खर्च कर रहा है ये, इस जमा पूंजी में से। चौदह में से छः खर्च कर रहा है, छः की स्पीड से खर्च कर रहा है। तो कितने देर में खर्च कर लेता है ये, दो घंटे बीस मिनट में खर्च कर लेता है पूरे। दो घंटे बीस मिनट में खर्च कर लेता है। इधर लिख देता हूँ मैं, दो घंटे बीस मिनट में खर्च कर लेता है। अब हमसे क्वेश्चन में पूछा है कि यदि तीनों नलों को एक बजे, दो बजे और तीन बजे खोला गया तो होज कब खाली हो जाएगा, और खाली करने का काम कौन कर रहा है, सी नंबर का खाली खाली करने का काम कर रहा है। तीन बजे खोला गया है, इसे तीन बजे खोला गया है। तो ये देखिए दो घंटे बीस मिनट में खाली कर देता है और तीन बजे खोला गया है, तो टोटल कितने देर में खाली होएगा ये निकालना है हमें। तो तीन को जोड़ दीजिए इसमें, धन तीन, तो कितना आ जाएगा ये, तीन दो पाँच घंटे बीस मिनट, पाँच घंटे बीस मिनट में जो है होज पूरा खाली हो जाएगा। पाँच घंटे बीस मिनट, ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तीन नल ए बी सी एक खाली टंकी को पाँच घंटे में भर देते हैं। यदि सी की गति बी से दुगनी हो तथा बी की गति ए से दुगनी हो तो नल ए खाली टंकी को भरने में कितना समय लेगा। तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, सी सी की गति बी से दुगनी हो तथा बी की गति ए से दुगनी हो। यहाँ पीछे से पढ़ी इसे, ए की गति बी से दुगनी है, देखिए बी की गति ए से दुगनी है और फिर बोल रहा है बी की गति सी से दुगनी है। चलिए हल करते हैं। देखिए क्वेश्चन के अनुसार ए बी और सी। अब बोल रहा है ए की गति, देखिए ए की गति बी की गति ए से दुगनी है, यानी कि ए एक काम करता है तो बी दो काम करता है, बी की गति ए से दुगनी है तो एक कर रहा है तो ये दो कर रहा है। फिर बोल रहा है फिर बोल रहा है सी की गति बी से दुगनी है तो बी की गति कितनी है, दो है, तो सी की गति कितनी हो जाएगी, बी से दुगनी बोल रहा है तो चार हो जाएगी। ये देखिए ये रेशो निकल के आ जाता है यहाँ से, एक अनुपात दो अनुपात चार। फिर क्वेश्चन शुरुआत में क्या बोल रहा है दोस्तों, तीनों नल ए बी सी खाली टंकी को पाँच घंटे में भरते हैं, तीनों मिलकर ए धन बी धन सी, ये पाँच घंटे में टंकी को भर देते हैं। देखिए यहाँ से ए जो एक घंटे में एक लीटर भर रहा है, बी एक घंटे में दो लीटर भर रहा है और सी जो एक घंटे में चार लीटर। तो तीनों मिलकर एक घंटे में कितने लीटर पानी भरेंगे, तीनों मिलकर ए बी और सी तीनों मिलकर एक घंटे में एक घंटे में कितना पानी भरेंगे, तो जोड़ दीजिए एक धन दो धन चार, तो बराबर कितना आ जाएगा, चार पाँच छः और एक सात। तीनों मिलकर सात लीटर पानी भर रहे हैं एक घंटे में। अब तीनों मिलकर एक घंटे में सात लीटर पानी भर रहे हैं और पूरी टंकी पाँच घंटे में भर जाती है। ए बी सी तीनों मिलकर पानी भरते हैं तो एक पूरी टंकी पाँच घंटे में भर देते हैं पूरी टंकी को, और एक घंटे में सात लीटर भरते हैं तो टंकी की कुल क्षमता कितनी हो जाएगी, पाँच गुणित सात, सात पाना पैंतीस, पैंतीस लीटर की क्षमता है टंकी की कैपेसिटी। तो हमसे बोल रहा है क्वेश्चन एक तो नल एक खाली टंकी को भरने में कितना समय, खाली है टंकी यानी कि पूरा पैंतीस लीटर भरना है, भरने में कितना समय लगे एक, और वो एक घंटे में एक लीटर भर रहा है तो पैंतीस लीटर कितने देर में भरेगा, पैंतीस बटे एक कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, पैंतीस घंटे आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक का बटन दबा दीजिए साथ ही। तो चलिए क्वेश्चन कॉल करते हैं। दो नल ए तथा बी एक टंकी को भरने में क्रमशः बीस मिनट तथा एक घंटे लेते हैं, बीस मिनट तथा एक घंटा लेते हैं। ए और बी टंकी को भरने में बीस मिनट एक तथा एक घंटा लेते हैं। दोनों नलों को दस मिनट के लिए खोला खोल दिया जाता है। इसके बाद नल ए को बंद कर दिया जाता है। अब शेष भाग को भरने में बी कितना समय लेगा? तो देखिए ए और बी, ए जो है बीस मिनट में भरता है और बी एक घंटे में भरता है। दोनों को दस मिनट के लिए खोल दिया जाता है। तो शेष इसके बाद ए को बंद कर दिया जाता है। अब शेष भाग को भरने में बी कितना समय लेगा ये ज्ञात करना है। शेष भाग को भरने में बी कितना समय लेगा। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ मिनट में दिया है, ये ए नल भी मिनट में भरता है, बी जो है घंटे में भर रहा है और दोनों नल मिनट में भर रहे हैं। तो यानी कि एक घंटे वाले को हमें मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा पहले। तो देखिए नल ए कितने देर में भर रहा है, बीस मिनट में भर रहा है। ए जो है बीस मिनट में भरता है और बी एक घंटे में, और एक घंटे में साठ मिनट होते हैं। इस मिनट में कन्वर्ट कर दिए, बी साठ मिनट में भर रहा है। इन दोनों का एल सी एम ले लीजिए, कितना आ रहा है एल सी एम, साठ आ जाएगा इसका एल सी एम। बीस मिनट तो एक मिनट का कार्य निकाल, एक कुल कार्य निकल गया, ये कुल कार्य निकल गया। अब एक मिनट में कितना भरते हैं ये निकाल लेते हैं। निकालने के लिए क्या करेंगे, बीस से डिवाइड कर दीजिए साठ को, कितने बार जाएगा, तीन बार जाएगा, और साठ से साठ एक बार। एक मिनट में जो ए है, ए एक मिनट में तीन लीटर भरता है और बी एक मिनट में एक लीटर भरता है। तीन और एक कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। यानी कि दोनों ए और बी मिलकर एक मिनट में चार लीटर पानी भरते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है दोनों नलों को दस मिनट के लिए खोला जाता है। अब देखिए दोनों नलों को दस मिनट के लिए खोला, दस मिनट में कित एक मिनट में चार लीटर भर रहे हैं तो दस मिनट में कितना भर लेंगे, कितना आ गया, चालीस लीटर आ गया। और टंकी की कैपेसिटी कितनी है, साठ लीटर की कैपेसिटी है। टंकी की कैपेसिटी साठ लीटर की है और चालीस लीटर भर दिए दस मिनट में। अब बच गया कितना, साठ में से दस घटा दीजिए, ये देखिए साठ में से दस घटा दीजिए तो कितना बच जाता है, बीस लीटर बच जाता है। साठ तीन चालीस, तो बीस लीटर शेष बच गया। बीस लीटर कौन भरेगा, ए भरेगा, सॉरी बी भरेगा। अब शेष भाग को भरने में बी कितना समय लेगा ये ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पे बी एक मिनट में एक लीटर पानी भर रहा है, तो बीस लीटर पानी कितने देर में भरेगा, बीस बटे एक कर दीजिए बराबर बीस मिनट, बीस मिनट में पानी भरेगा। तो ये रहा क्वेश्चन दोस्तों। दो नल ए तथा बी एक टंकी को क्रमशः छः मिनट तथा सात मिनट में भर सकते हैं। ए से आरंभ करते हुए प्रत्येक नल को बारी बारी से एक मिनट के लिए खोला जाता है। टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? तो ध्यान देने योग्य बात क्या है यहाँ पे देखिए, ए और बी, ए छः मिनट में भरता है, बी सात मिनट में भरता है। ए से आरंभ करते हुए यानी कि शुरुआत कौन कर रहा है, ए कर रहा है, बारी बारी से, यानी कि पहले ए की बारी आएगी, फिर बी की, फिर ए की, फिर बी की, यह क्रम चलता रहेगा। कितना समय लेगा टंकी को भरने में, कितना समय लगेगा ये ज्ञात करेंगे। तो चलिए हल करते हैं। देखिए ए कितने देर में भर रहा है, छः मिनट में भर रहा है, और बी जो है सात मिनट में भर रहा है। तो दोनों की एल सी एम ले लेते हैं तो कुल कैपेसिटी आ जाएगी टंकी की, कितना आ जाएगा एल सी एम, बयालीस आ जाएगा। ये एल सी एम आ गया। अब एक मिनट की कार्य क्षमता निकालने के लिए एक मिनट में कितना काम कर रहे हैं ये निकालना पड़ेगा हमें। तो देखिए ए जो है एक मिनट में कितना काम करेगा, छः से बयालीस को डिवाइड कर दीजिए तो सात बार जाता है, एक मिनट में सात लीटर पानी भरता है। और बी बी कितना भरेगा, सात छिंग बयालीस, छः लीटर पानी भरेगा एक मिनट में। ये कुल कैपेसिटी कितनी है, बयालीस है। एक मिनट में ए सात लीटर भर रहा है, बी छः लीटर भर रहा है। तो देखिए दोनों मिलकर कितना भर रहे हैं, छः दूनी बारह तेरह, तेरह लीटर भर रहे हैं, तेरह लीटर भर रहे हैं। ये तेरह लीटर पानी कितने मिनट में भर रहे हैं, दो मिनट में भर रहे हैं। वो कैसे, देखिए बारी बारी से बोल रहा है, पहले ए की बारी आई फिर बी की आई। पहले मिनट में तो ए ने काम किया, दूसरे मिनट में बी ने काम किया, तो दो मिनट में उन्होंने तेरह यून तेरह लीटर पानी भरा, दो मिनट में तेरह लीटर पानी भरा। आप लोगों को ध्यान रहे इसलिए यहाँ पे दो मिनट लिख देते हैं हम, दो मिनट लिख दिए। तेरह लीटर पानी दो मिनट में भर रहा है वो, तेरह लीटर पानी दो मिनट में भर रहा है। बयालीस, तो देखिए तेरह से बयालीस को बयालीस को तेरह से डिवाइड कर दीजिए तो तेरह के कितने जोड़े बनेंगे, तेरह के कितने जोड़े बनेंगे, दो दो के, दो दो मिनट के तेरह के कितने जोड़े बनेंगे, बयालीस से डिवाइड कर देते हैं क्योंकि बयालीस लीटर पानी भरना है पूरा। तो देखिए बयालीस बटे तेरह। तो देखिए तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, तीन जोड़े बन रहे हैं प्रॉपर, और चार बार जाते हैं तो ज़्यादा हो जाता है बयालीस से, इसलिए तेरह छब्बीस तेरह तिया उनचालीस, यानी कि तीन जोड़े बन रहे हैं दो दो के, कितने के, दो दो मिनट के तीन जोड़े बन रहे हैं। और शेष कितना बच रहा है, शेष उनचालीस के बाद यहाँ तीन बच जाता है, बयालीस है, बयालीस में से उनचालीस घटा दीजिए तो तीन बच जाता है। अब देखिए बारी बारी से बोल रहा है, बारी बारी से बोल रहा है, तो ए आराम कर रहा है कार्य को, आराम कर रहा है ए, तो अब आप पहली बारी किसकी आएगी, ए की आएगी। तो ये तीन जो बचा काम है ये कौन करेगा, ए करेगा। तो यहाँ क्या आ जाएगा, तीन बटे सात, तीन बटे सात आ जाएगा। तो ये देखिए लिख देते हैं यहाँ तीन बटे सात। अब हल कर लेते हैं, छः सही तीन बटे सात, छः सही तीन बटे सात, कौन कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी में है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन था। ये रहा क्वेश्चन दोस्तों। एक पाइप किसी भरी हुई टंकी को चालीस मिनट में खाली कर सकता है। एक दूसरे निकासी पाइप का व्यास इस पाइप के व्यास से दुगना है। दोनों पाइप भरी टंकी को खाली करने में कितना समय लेगा? तो देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक पाइप भरी हुई टंकी को चालीस मिनट में खाली करता है और जो दूसरा पाइप है उसका व्यास दुगना है। देखिए ये एक गुना और ये दो गुना, इसका मुंह छोटा है तो कम पानी फेंकेगा, यानी कि देर से खाली करेगा, तो ये चालीस मिनट में खाली कर रहा है। अब इसका मुंह बड़ा है यानी कि व्यास ज़्यादा है पाइप का, मोटा बीच का स्पेस व्यास ज़्यादा है, मोटाई ज़्यादा है, मुंह बड़ा है इसका, तो ये दुगनी गति से पानी खाली करेगा। तो ये कित दुगनी गति से पानी खाली करेगा तो इसके आधे समय में ही पानी खाली कर देगा। ये चालीस मिनट में खाली करता है और ये दुगनी तेज़ी से करता है तो ये आधे समय में ही खाली कर देगा, बीस मिनट में ही खाली कर देगा पाइप को। ये बात समझ आ गई दोस्तों। तो चलिए हल करते हैं इसे, ध्यान रखिएगा। तो देखिए जो पाइप है ए, वो चालीस मिनट में खाली कर रहा है, किसी भरी हुई टंकी को चालीस मिनट में खाली करता है, और दूसरा पाइप उसे बी मान लेंगे हम। पहला पाइप ए चालीस मिनट में खाली कर रहा है, दूसरा पाइप बी है। ये देखिए दोस्तों, दूसरा पाइप बी व्यास दुगना है इसका, दुगना व्यास है दूसरे पाइप का, तो दुगना व्यास जल्दी खाली करेगा, मोटाई ज़्यादा है उसके मुंह की, तो तो ये आधे टाइम में ही खाली कर देगा।
आधे टाइम में ही खाली कर देगा। तो चालीस और बीस का एल सी एम कितना आ गया, चालीस और बीस का एल सी एम कितना आ गया, चालीस आ जाएगा। चालीस और बीस का एल सी एम चालीस आ जाएगा। तो एक एक मिनट में कितना पानी भरेगा ये, एक मिनट, एक कुल टंक कैपेसिटी आ गई टंकी की, चालीस लीटर की टंकी है। इसमें से ए ए जो है कितना एक मिनट में कितना कार्य करेगा ये निकालना है, तो चालीस से डिवाइड कर दीजिए। तो ये ए जो है एक मिनट में एक लीटर पानी भरेगा, चालीस बटे चालीस। तो बीस से चालीस, बीस से चालीस कितने बार कट रहा है, दो बार कट रहा है। और बी जो है एक मिनट में दो लीटर पानी भरेगा। दोनों मिलकर कितना पानी भरेंगे, तीन लीटर पानी भरेंगे, जोड़ देंगे। तो हमसे पूछा है टंकी को खाली करने में कितना समय लगेगा। अब एक मिनट में तीन लीटर पानी खाली करते हैं तो चालीस लीटर पानी कितने मिनट में खाली करेंगे, तो चालीस बटे तीन। तो ये देखिए चालीस बटे तीन को कैसा लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं तेरह सही एक बटे चार, सॉरी ये तीन आएगा, एक बटे, हम लिख सकते हैं तेरह सही एक बटे तीन, तेरह तीन उनचालीस और एक चालीस, चालीस बटे तीन, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले क्वेश्चन पे। तीन नल ए बी सी होज को क्रमशः छः मिनट, आठ मिनट तथा चौबीस मिनट में भर सकते हैं। खाली होज में तीनों नलों को एक साथ खोल दिया गया तथा नल सी होज भरने में भरने से दो मिनट पहले बंद कर दिया जाता है। होज भरने में कितना समय लगेगा? देखिए तीनों नल ए बी सी को क्रमशः छः मिनट, पहला ए जो है छः मिनट में, बी आठ मिनट में और सी चौबीस मिनट में भर सकता है। तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है तथा सी को होज भरने से सी को होज भरने से दो मिनट पहले बंद किया जाता है। तो होज भरने में कितना समय लगेगा ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं। तो देखिए ए कितने में छः मिनट में भर रहा है, ए जो है छः मिनट में भर रहा है टंकी को, बी आठ मिनट में और सी जो है चौबीस मिनट में टंकी भर रहा है। तो तीनों का एल सी एम कितना आ जाएगा, ए बी और सी तीनों का एल सी एम कितना आ जाएगा, ये इनका एल सी एम आ जाएगा चौबीस, चौबीस एल सी एम आ गया। ये कुल कैपेसिटी आ गई टंकी की। अब एक मिनट में कितना कार्य करता है, ए कितना करेगा, छः से चौबीस को काट दीजिए, चौबीस में छः का भाग कितने बार जाता है, चार बार जाएगा। आठ से चौबीस कितने बार कटेगा, तीन बार कटेगा। और चौबीस से चौबीस एक बार कटेगा। ए जो है एक मिनट में चार लीटर भरेगा, बी तीन लीटर भरेगा और सी एक लीटर भरेगा। कुल कैपेसिटी कितनी है टंकी की, चौबीस लीटर की। अब क्या बोल रहा है, लेकिन देखिए दोस्तों क्वेश्चन बोल रहा है सी को सी को टंकी भरने से दो मिनट पहले बंद कर दिया जाता है। अब देखिए दो एक मिनट में वो कितना पानी भर रहा है, सी एक लीटर पानी भर रहा है। सी जो है एक मिनट में एक लीटर पानी भर रहा है। ये देखिए ये एक मिनट की कार्यक्षमता है। ए चार एक मिनट में चार लीटर भर रहा है, बी एक मिनट में तीन लीटर और सी एक मिनट में एक लीटर भर रहा है। दो मिनट पहले बंद किया जा रहा है तो कितना भरेगा वो, एक गुणित दो, दो लीटर पानी कम भरेगा। अब ये दो लीटर जो पानी सी को बंद कर दिया जा रहा है, दो लीटर जो पानी से एक्स्ट्रा है, सी को बंद करने से दो लीटर पानी जो एक्स्ट्रा बच रहा है इसे किस ए और बी को भरना पड़ेगा। तो टोटल इसको भी जोड़ देते हैं। टोटल कितनी कैपेसिटी है, चौबीस की है। चौबीस में दो लीटर और जोड़ दीजिए, चौबीस धन दो कितना हो गया, छब्बीस हो गया। अब ये छब्बीस लीटर पानी ये देखिए तीनों भर रहे हैं, दो मिनट पहले बंद कर दिया जाए तो वो तो निकाल लिए हमने। कितने हो गए, चार और तीन सात और एक आठ, आठ हो गया टोटल। एक मिनट में आठ लीटर पानी भर रहे हैं तो छब्बीस लीटर पानी कितने देर में भरेगा, छब्बीस बटे काट दीजिए, आठ सोलह आठ थ्री चौबीस, बच गया कितना, दो बटे आठ। ये देखिए दो एकम दो चौके आठ, एक बटे चार, तो तीन तो घंटे में आ जाएगा और एक बटे चार को मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मिनट में कन्वर्ट करने के लिए साठ से गुणा कर देंगे तो तीन इंटू एक बटे चार गुणित साठ, तो क्या आ जाएगा दोस्तों। देखिए चार से कितने बार कट जाता है साठ, पंद्रह बार कट जाता है, तो क्या आ गया तीन घंटे पंद्रह मिनट, तीन घंटे, ये तीन घंटे और पंद्रह मिनट, तीन घंटे पंद्रह मिनट में होज भर जाएगा। होज भरने में तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय लगेगा, ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नल नल ए किसी होज को बीस मिनट में भर सकता है जबकि बी इसे पाँच मिनट प्रति सेकंड की दर से पानी बाहर निकालता है। पूर्णतः खाली होने में पूर्णतः खाली होज में दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो सौ मिनट में होज भर सकता है। होज की क्षमता कितनी है? तो देखिए ए जो है बीस मिनट बीस मिनट में होज को भर सकता है और बी पाँच लीटर प्रति सेकंड की दर से पानी बाहर निकालता है, पाँच लीटर प्रति सेकंड की दर से पानी बाहर निकालता है, यानी कि खाली करने का काम कर रहा है बी। यदि पूर्णतः खाली होज में यानी कि खाली होज में दोनों नल को एक साथ खोल दिया जाए खोल दिया जाने पर सौ मिनट में होज भर जाता है। सौ मिनट में दोनों नल एक साथ खोल देते हैं, सौ मिनट में होज भरता है। होज की क्षमता, टंकी की कैपेसिटी कितनी है ज्ञात करना है, तो हल करते हैं।
देखिए सी जो है एक मिनट में तीन सौ लीटर पानी भर रहा है और ये चार लीटर पानी भर रहे हैं एक मिनट में, तो सौ लीटर पच्चीस मिनट में भर रहे हैं, पच्चीस मिनट में भर रहे हैं। और बी जो है एक मिनट में तीन सौ लीटर खाली कर दे रहा है, तो पच्चीस मिनट में कितना खाली करेगा, पच्चीस गुणा तीन सौ कर देंगे, पच्चीस गुणा तीन सौ कर दिए तो ये कितना आ जाता है, पच्चीस गुणा तीन सौ, सात हज़ार पाँच सौ लीटर, सात हज़ार पाँच सौ लीटर की कैपेसिटी होगी टंकी की। टंकी की क्षमता कितनी होगी, सात हज़ार पाँच सौ लीटर की, ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक का बटन दबा दीजिए और शेयर कर दीजिए एक बार, और कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो में पाइप एंड टंकी का पार्ट थर्ड पढ़ेंगे, आगे के क्वेश्चंस को हल करेंगे। तो चलिए दोस्तों, जब तक के लिए अलविदा। Thank you for watching.